Hello everyone, welcome to my YouTube channel JK Tutorial. Students, हम कर रहे थे डिस्कस Class 8 की साइंस का chapter 11 that is force and pressure, जिसमें हमने लास्ट टाइम डिस्कस किया था हमारा topic force, a push और a pull, force due to interaction and exploring force. आज हम डिस्कस करने वाले हैं a force can change the state of motion as well as the shape of object. तो इससे पहले जो मेरे चैनल पे न्यू है, मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करना भूलें। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हमारा टॉपिक है कि फोर्स जो है वो चेंज कर देती है state of motion. Motion means अगर कोई ऑब्जेक्ट मूव कर रहा हो तो उसको स्टॉप कर सकती है, अगर कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट में है तो उसको मोशन में ला सकती है क्या फोर्स। चलिए देखते हैं कैसे फाइंड करते हैं कि क्या होगा जब फोर्स एक्ट करती है किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर। इसके लिए आपको यहाँ पे एक और एक्टिविटी दी गई है जिससे आप इजीली इसे अंडरस्टैंड कर सकें। एक रबर बॉल लीजिए, ठीक है, उसे अपने लेवल सरफेस पे रखना है, जैसे टेबल टॉप पे रखिए या फ्लोर पे रख दीजिए, प्लेन फ्लोर पे। जेंटली उसे आराम से पुश कीजिए बॉल को, कहाँ पे, उस लेवल सरफेस के ऊपर, ठीक है। क्या बॉल जो है वो मूव करेगी? पुश कीजिए दोबारा बॉल को, क्या वो फिर से मूव कर रही है? क्या कोई चेंज आया उसकी स्पीड में? क्या उसकी स्पीड बढ़ी है कि कम हो गई है? अब आपने क्या करना है, place your palm in front of the moving ball. अगर वो बॉल मूव कर रही है तो अपनी हथेली को आपने उसके सामने रखना है। Remove your palm as soon as the moving ball touches it. जैसे ही मूविंग बॉल उसको टच करती है उसी दौरान, जैसे ही टच करेगी उसी दौरान आपने पाम को उठा देना। टच करने के बाद, जस्ट टच करते ही, क्या आपकी पाम ने अप्लाई की कोई फोर्स बॉल पे? क्या हुआ स्पीड की, जो स्पीड थी बॉल की अब वो कैसी है जब उसने अपनी पाम को टच किया? क्या वो बढ़ गई है या कम हो गई है? क्या होगा if you let your palm hold the moving ball. अगर आप पाम अपनी वहीं पे रखते हो, हथेली अपनी रखते हो मूविंग बॉल के आगे, तो क्या होगा? सबसे पहले जब आपकी बॉल रेस्ट में थी, जब आपने इसको पुश किया वो मूव करेगी। जब आपने इसे अगेन पुश किया उसकी स्पीड जो है इंक्रीज़ करेगी। ये तो आपको पता है, जब आप एक्टिविटी, ये एक्टिविटी करेंगे तो आपको खुद पता चलेगा। उसके बाद जस्ट जब आपकी पाम टच हुई तो उसकी स्पीड जो है डिक्रीज़ हो जाएगी, बिल्कुल रुकेगी नहीं, स्पीड डिक्रीज़ हो सकती है, डायरेक्शन भी चेंज हो सकती है किसकी, बॉल की। लेकिन अगर आप वहाँ से पाम नहीं हटाओगे तो वो बॉल वहीं पे रुक जाएगी, क्योंकि उसको जाने के लिए आगे कहीं रास्ता नहीं मिलेगा। आपको याद होगा ऐसे ही कुछ सिमिलर सिचुएशंस और भी हैं। जैसे एग्जांपल लीजिए, जब आपको पेनल्टी किक मिलती है फुटबॉल की गेम में, आपने देखी होगी फुटबॉल की गेम जो है टीवी वगैरह में आती हैं, तो प्लेयर जो है अप्लाई करता है फोर्स किसी पे, बॉल पे। उसे हिट करने से पहले बॉल जो होती है वो रेस्ट में होती है, इसलिए उसकी स्पीड उस टाइम पे ज़ीरो होती है। तो जो अप्लाइड फोर्स है वो क्या करती है, बॉल को मूव करवाती है, क्योंकि बॉल तो तभी मूव करेगी ना जब आप उस पर फुल फोर्स अप्लाई करते हो। फोर्स तब अप्लाई करेगी जब आप उसको किक करोगे, ठीक है। तो जब फोर्स अप्लाई हुई, उसके कारण जो बॉल मूव हुई वो किसकी साइड गई? गोल की साइड, क्योंकि आप गोल करना चाहते हो। सपोज कीजिए कि अगर गोल कीपर जो है वो जंप करेगा और सेव करेगा गोल को, करते हैं ना गोल कीपर जो है वो जंप को सेव करते हैं कि बॉल जो है वो गोल ना कर पाए। तो इस एक्शन को गोल कीपर ने कोशिश की, उसने भी फोर्स अप्लाई की मूविंग बॉल को रोकने की। जो उसके द्वारा फोर्स जो अप्लाई की गई थी वो जहाँ तो उसको स्टॉप करेगी, जहाँ उसे डिफ्लेक्ट करेगी, मीन जहाँ उसकी डायरेक्शन जो है चेंज कर देगी, saving a being goal being score. वो क्या, क्योंकि क्यों करेगा वो? क्योंकि वो गोल को बचाना चाहता है, वो गोल न होने से रोकना चाहता है। अगर गोलकीपर कामयाब हो जाता है उसको रोकने में बॉल को, तो उसकी स्पीड जो है डिक्रीज़ हो जाएगी बॉल की। ये जो ऑब्जर्वेशन है ये हमें ये बताती हैं कि जो फोर्स अप्लाइड होती है किसी ऑब्जेक्ट पे, वो चेंज कर देती हैं उसकी स्पीड को। अगर जो फोर्स अप्लाई हो रही है ऑब्जेक्ट पे वो उसी डायरेक्शन में है जिस डायरेक्शन में मोशन है, तो स्पीड जो है ऑब्जेक्ट की बढ़ जाती है। जिस डायरेक्शन में बॉल जा रही है अगर उसी डायरेक्शन में फोर्स अप्लाई की जाए बॉल पे तो उसकी स्पीड जो है वो बढ़ जाएगी। और अगर जो फोर्स अप्लाई हो रही है उसकी डायरेक्शन अपोजिट है डायरेक्शन ऑफ मोशन के, तो उसका रिजल्ट क्या हो जाता है, उसकी स्पीड डिक्रीज़ हो जाती है। जैसे कि किसी क्या, क्या बोलते हैं प्लेयर ने हिट किया किसको, आपके फुटबॉल को गोल करने के लिए, तो उसकी डायरेक्शन बॉल की कहाँ पे होगी, गोल करने की साइड पे होगी। आगे से गोल कीपर कितने फोर्स अप्लाई की, उसने उस बॉल को रोका, तो जब वो रोकेगा उसको गोल करने से तो उसकी स्पीड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो यही हम बता रही हैं, अगर डायरेक्शन सेम होती है as a direction of motion तो स्पीड बढ़ जाती है, अगर डायरेक्शन जो है opposite to the direction of motion तो स्पीड जो है वो कम हो जाती है। तो यहाँ से हमें ये क्लियर हो गया कि फोर्स जो है वो स्टेट ऑफ मोशन को चेंज कर देती है, स्पीड को भी चेंज करती है। अब पहेली ये जानने के लिए उत्सुक है कि जो एप्लीकेशन है फोर्स की, क्या वो सिर्फ चेंज कर सकती है स्पीड को ही? तो चलिए फाइंड करते हैं। एक बॉल लीजिए, ठीक है, उसे अपने लेवल सरफेस पे रखना है जैसा कि आपने लास्ट एक्टिविटी 11.3 में किया था। बॉल को मूव करना, उसको पुश करके अब एक रूलर रख दीजिए उसके रास्ते में, ठीक है, जैसे कि आपको यहाँ पे फिगर में शो किया गया है 11.8 की बी में। आपने उसके रास्ते में एक रूलर रख देना है। जब आप ऐसा करेंगे, you would apply a force on the moving ball. आप क्या कर रहे हो, फोर्स अप्लाई कर रहे हो मूविंग बॉल पे, तो क्या जो बॉल है वो कंटिन्यूसली मूव करती रहेगी उसी डायरेक्शन में जहाँ पे आपने उसको मूव किया था। जब स्ट्राइक करने के बाद, रूलर से टकराने के बाद, स्केल से टकराने के बाद क्या उसकी वही डायरेक्शन रहेगी? रिपीट कीजिए एक्टिविटी और कोशिश कीजिए जानने के लिए कि जो मूविंग बॉल है, जब आपने रास्ते के रास्ते में रूलर को रखा इस तरीके से कि वो क्या बना रही है, डिफरेंट एंगल बना रहे हैं उसके पाथ को, जब वो उससे टकराएगी ना बॉल रूलर से तो उसकी डायरेक्शन जो है वो चेंज हो जाएगी। यहाँ पे देखिए फिगर में आपको दिखाया गया है, ये देखिए बॉल इससे टकराई और यहाँ पे आ गई, इसकी डायरेक्शन चेंज हो गई। उन दोनों के बीच में क्या बन रहा है, एक एंगल बन रहा है। हर एक केस में जब आप ऑब्जर्वेशन नोट करेंगे ना तो डायरेक्शन ऑफ मोशन जो है बॉल की वो चेंज हो जाएगी जब वो स्ट्राइक करेगा किसको? रूलर को। जब भी बॉल इससे टकराएगी उसकी डायरेक्शन क्या हो जाएगी? चेंज हो जाएगी। तो यहाँ से ये क्लियर हो गया कि सिर्फ स्पीड चेंज नहीं होती फोर्स के कारण, बल्कि डायरेक्शन भी जो है चेंज हो जाती है। चलिए कुछ और एग्जाम्पल कंसीडर करते हैं। जैसे आपकी गेम होती है वॉलीबॉल की, प्लेयर ज़्यादातर क्या करते हैं, पुश करते हैं मूविंग बॉल को अपने टीममेट्स के पास, जो उनके टीम के होते हैं ना प्लेयर, उनके पास पास करते हैं to make a winning move, जीतने के लिए। समटाइम जो बॉल है वो चली जाती है दूसरी साइड, कोर्ट के दूसरी साइड, जब उसे पुश किया जाता है। तो क्रिकेट में क्या होता है, बैट्समैन प्ले करता है his or her shot by applying a force. जब भी बैट्समैन हिट करता है बॉल को तो वो फोर्स अप्लाई करता है बॉल पे, किसके साथ? बैट के साथ। तो क्या कोई चेंज आया direction of motion of ball में? इन केसेस में, इन एग्जाम्पल में जो स्पीड और डायरेक्शन है ना मूविंग बॉल की, वो चेंज हो जाती है किसके कारण? एप्लीकेशन ऑफ फोर्स के कारण। बॉल किसके पास थी? जो वॉलीबॉल खेल रहे थे, उन्होंने बॉल को पुश किया, जाके वो कोर्ट में चली गई। बैट्समैन ने बॉल को हिट किया, बॉल बैट्समैन की साइड आ रही थी लेकिन उसको हिट किया, उसकी डायरेक्शन जो थी चेंज हो गई। तो इन सब एग्जाम्पल में हमने ये देखा कि डायरेक्शन जो है मूविंग बॉल की वो चेंज हो रही है किसके कारण? फोर्स के कारण। क्या आप और एग्जाम्पल दे सकते हैं इस काइंड के? तो यहाँ से हमने क्या इंफॉर्मेशन मिली, change in either the speed of an object. Change जो आता है चाहे वो स्पीड ऑफ ऑब्जेक्ट में आता है, चाहे डायरेक्शन ऑफ मोशन में आता है, या दोनों में आता है, वो होता है उसका change in its state of motion. जब भी किसी ऑब्जेक्ट की स्पीड चेंज होती है या डायरेक्शन चेंज होती है या दोनों चेंज होते हैं तो हम बोलते हैं चेंज आ जाता है उसकी मोशन में। इसका मतलब कि फोर्स जो है उसके कारण चेंज आ जाता है स्टेट ऑफ मोशन जो होती है किसी भी ऑब्जेक्ट की। और स्टेट ऑफ मोशन ऑब्जेक्ट की क्या होती है? स्पीड और डायरेक्शन ऑफ मोशन। जो स्टेट होती है रेस्ट की वो हम बोलते हैं जब कोई ऑब्जेक्ट जो है रेस्ट पे है, जब उसकी कोई मूवमेंट नहीं हो रही, उस केस में उसकी स्पीड भी ज़ीरो होती है, वो रेस्ट में होता है। लेकिन जैसे ही उसकी उसमें कोई मूवमेंट होती है वो, लेकिन ऑब्जेक्ट चाहे रेस्ट में हो चाहे मोशन हो, ये दोनों स्टेट्स ऑफ मोशन है, क्योंकि ये किसी की पोजीशन बता रहा है किसी टाइम पे कि ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है कि ऑब्जेक्ट जो है आपका मोशन में है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो एप्लीकेशन है फोर्स की उसका ऑलवेज रिजल्ट क्या होता है? Change in the state of motion. क्या हर बार जब फोर्स अप्लाई करते हैं तो क्या उसकी सिर्फ डायरेक्शन और स्पीड ही चेंज होती है? चलिए ये भी फाइंड करते हैं। ये भी एक कॉमन एक्सपीरियंस है कि बहुत बार क्या होता है, जो एप्लीकेशन होती है उस फोर्स की, उसका रिजल्ट क्या आता है? Not in the change of the state of motion. उसके कारण स्टेट ऑफ मोशन जो है ऑब्जेक्टिव वो चेंज नहीं होती। जैसे एग्जांपल बताया है, एक हैवी बॉक्स है जो मूव नहीं कर पाता, तो अगर आप उस पर जितनी चाहे मैक्सिमम फोर्स अप्लाई करते हो, जितने भी करते हो, तो वो बॉक्स वहाँ पे हिलेगा।
Again no effect of force is observed when you try to push a ball. लेकिन जैसे ही आप दीवार होगी, चाहे उसका वेट इतना ही हो जितना बॉक्स का है, उसको पुश करोगे ना तो आपको उसमें कोई भी इफेक्ट नहीं दिखेगा, ना ही वो हिलेगी वहाँ से, ना ही वो मूव करेगी, क्योंकि दीवार तो मूव नहीं कर सकती। मीन्स कुछ जगह ऐसा भी होता है कि जब आप ऑब्जेक्ट पे फोर्स अप्लाई करते हो तो उसकी स्टेट ऑफ मोशन में कोई चेंज नहीं आता, ना ही उसकी कोई मूवमेंट होती है, ना ही उसकी कोई डायरेक्शन चेंज होती है। ये तो था आपका टॉपिक कि force can change the state of motion. अब हम डिस्कस करेंगे कि फोर्स जो है वो शेप ऑफ ऑब्जेक्ट को भी चेंज कर देती है। इसके लिए आपको यहाँ पे एक एक्टिविटी दी गई है, कुछ सिचुएशंस आपको कॉलम वन में दी गई है इस टेबल के 11.2 के, जिसमें ऑब्जेक्ट्स जो हैं वो फ्री नहीं है, मूव नहीं कर सकते। कॉलम टू में टेबल सजेस्ट कर रहा है आपको किस तरीके से फोर्स जो है वो अप्लाई हो रही है हर एक ऑब्जेक्ट पे। कॉलम थ्री में ये शो किया जा रहा है कि क्या एक्शन होगा। ऑब्जर्व कीजिए इफेक्ट फोर्स का इन सभी सिचुएशन में, अगर पॉसिबल है तो। You can also add similar situation, आप सिमिलर सिचुएशन ऐड कर सकते हो किसी भी मटेरियल से जो आपके इन्वायरमेंट में आपको मिल जाते हैं। नोट कीजिए ऑब्जर्वेशन कॉलम फोर और फाइव में इस टेबल के। जैसे सबसे पहले देखिए a lump of dough on a plate, आटे का जो डफ होता है जो आपका बना हुआ गूंदा हुआ, उसका अगर प्लेट पे रखा है कुछ नहीं होगा। हाउ टू अप्लाई फोर्स, जब आप उसको प्रेशर करते हो अपने हाथ से तो क्या होगा, फोर्स अप्लाई हो गई, जैसे कि यहाँ पे फिगर में दिखाया गया है। तो क्या उसकी स्टेट ऑफ मोशन में चेंज आएगा? तो आएगा नेचुरली, वो तो हिलेगा जब आप उसको करोगे, ठीक है, स्टेट ऑफ मोशन में चेंज आ गया, लेकिन तभी तक जब तक आप उसको डफ करोगे, अदरवाइज नहीं। क्या उसकी शेप में चेंज आएगा? हाँ, डफ की शेप में चेंज आएगा। जब जिस तरह की शेप आप उसको देना चाहते हो उसी तरह की शेप आप दे सकते हो। नेक्स्ट आपको कंडीशन दी गई है, स्प्रिंग है, फिक्स कहाँ पे है, सीट ऑफ ए बाईसाइकिल पे। जैसे ही आप उस पर बैठोगे क्या उसकी स्टेट ऑफ मोशन में चेंज आएगा? उसमें मूवमेंट होगी, लेकिन उसकी डायरेक्शन चेंज नहीं होगी, ठीक है। मीन्स एक आ रहा है मोशन, स्टेट ऑफ मोशन में एक चेंज आ रहा है कि वो रेस्ट पे था, थोड़ी सी मूवमेंट हुई कि थोड़ा सा वो हिला, लेकिन उसकी डायरेक्शन जो है वो चेंज नहीं हुई। तो क्या उसकी शेप में चेंज आएगा? उसकी शेप में क्यों चेंज आएगा? वो जैसी थी शेप तो वैसी ही रही, जस्ट थोड़ी सी मूवमेंट होगी कि वो सीट थोड़ी सी नीचे को चली जाएगी, इसलिए चेंज नहीं आएगा स्टेट किसमें, शेप में। नेक्स्ट आपको है कि एक रबर बैंड है, उस लटकाया हुआ है एक हुक के साथ या नेल के साथ, जो कहाँ पे फिक्स है, बॉल पे आपने लटकाया कोई बेट उसके साथ, ठीक है। तो जब आप रबर बैंड के साथ कोई बेट लटकाओगे तो वो क्या होगा, वो स्ट्रेच हो जाएगा नीचे की साइड। तो क्या उसकी स्टेट ऑफ मोशन में कोई चेंज आया? थोड़ा सा तो हो गया, डायरेक्शन चाहे वही हो, लेकिन थोड़ी सी उसकी पोजीशन तो चेंज हो गई, तो आया। क्या उसकी शेप में चेंज आया? हाँ, उसकी शेप में चेंज आया, क्योंकि आपने इसको स्ट्रेच होने के कारण वो खिंच गया है।
नेक्स्ट आपको दिया कि प्लास्टिक लीजिए या मेटल स्केल लीजिए, जिसके कहाँ पे रखा है, दो ब्रिक्स के बीच में रखा है, जैसे फिगर ये यहाँ पे दिखाया गया है, बुक्स के ऊपर भी रख सकते हैं। अब आपने वेट रखना है उसके सेंटर ऑफ स्केल में, क्या उसकी मोशन में कोई चेंज आया? वो स्केल तो जैसा था वैसा ही रहा, थोड़ी सी मूवमेंट हुई है, लेकिन उसकी शेप ज़रूर चेंज हो गई है, क्योंकि स्केल जो है वो स्ट्रेच हो गया है बिटवीन द किसके, आप बुक्स बोल सकते हो या ब्रिक्स है जिसके बीच में हमने रखा है, फिगर में भी आपको दिखाई दे रहा है। तो इन सभी ऑब्जर्वेशन में जो आपने 11.2 में हमने डिस्कस किया अभी अभी आपने क्या ऑब्जर्व किया, क्या होगा जब आप अप्लाई करोगे force on an inflated balloons by pressing it between your palms. जब आपने एक बैलून को लिया होगा जो जिसमें आपने हवा भरी हो, जब आप उसको दबाओगे अपनी हथेलियों के बीच में तो क्या होगा, उसकी शेप चेंज नहीं हो जाएगी। क्या होगा, जो shape of a ball of dough को जब आप उसे रोल करोगे चपाती बनाने के लिए, उसकी भी तो शेप चेंज हो जाएगी। क्या होगा जब आप एक रबर बॉल को प्रेस करोगे टेबल के ऊपर, तो वो भी स्ट्रेच हो जाएगा, उसकी शेप भी क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। ये जो सभी एग्जाम्पल्स में आपने देखा, जब हमने फोर्स अप्लाई की है ऑब्जेक्ट पे, उनकी शेप क्या हो रही है, चेंज हो रही है। जब आपने परफॉर्म की ये सभी एक्टिविटी, आपने ये रियलाइज़ किया कि जो ऑब्जेक्ट था वो मूवमेंट हुई उसमें रेस्ट में से, उसकी स्पीड जो है चेंज हो गई मूव होने से, उसकी डायरेक्शन में मोशन चेंज हो गई, उसकी शेप में चेंज हो गया, मे काज और भी बहुत सारे इफेक्ट हो सकता है जो उसमें हुए हों, ठीक है। तो जब भी कोई भी फोर्स जो है उसके कारण क्या होता है, एक या एक से ज़्यादा इफ़ेक्ट होते हैं। ये इंपॉर्टेंट है याद रखना कि ये जो इनमें से कोई भी एक्शन जो है ना वो बिना फोर्स के नहीं होगा। जितनी भी हमने एक्टिविटी डिस्कस की वो बिना फोर्स के नहीं है, इसलिए जो ऑब्जेक्ट जो है वो कभी भी खुद से मूव नहीं कर सकते। It can not change its speed by itself, वो अपनी स्पीड को भी खुद से नहीं बदल सकते। It can not change its direction by itself, अपनी डायरेक्शन भी खुद नहीं बदल सकते, एक अपनी शेप को भी चेंज नहीं कर सकते खुद ब खुद। आप बाईसाइकिल ही चला रहे हो, जब तक आप उसके हैंडल को मूव नहीं करोगे उसकी शेप चेंज नहीं होगी। कहने का मतलब है चाहे शेप हो, चाहे स्पीड हो, चाहे डायरेक्शन हो मोशन की, जब भी आपने चेंज करनी हो किसी ऑब्जेक्ट की तो आप कोई ना कोई जो है फोर्स अप्लाई करते ही करते हो, बिना फोर्स के कोई भी एक्शन जो है वो पॉसिबल नहीं है। तो ये था हमारा आज का टॉपिक कि फोर्स जो है वो स्टेट ऑफ मोशन को भी चेंज कर देती है और शेप ऑफ ऑब्जेक्ट जो है किसी की वो भी चेंज कर देती है। आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो जो है वो टाइम टाइम मिलते रहे। आज के लिए इतने, थैंक यू.